सहजन मतलब अगर आप देखेंगे तो यह जो drum stick जिसको बोलते हैं इंग्लिश में और शेंगा बोलते हैं मराटी में और सेंग बोलते हैं हिंदी में तो यह उसके पत्ते के सबजी आजम बनाने वाले हैं तो यह दिखें एकडम ग्रीन है यह हमें मार्केट में काफी इसली अवेलेबल मिल गया क्या यह मुंबई में आपको पेड नहीं होता है तो आपको मार्केट से लेना पड़ता है अगर आपके आसपास में पेड हो तो आप जरूर उसकी कोले पत्ते जो है वो तो तो सबजी तो आइए आपको बता देते हैं यह सहजन क्या होता है जिसे हम शेंगा कहते हैं इसे ड्रम स्टिक होता है उसके पत्ते की सबजी है तो मैं आपको बता देती हूं यह देखें आप देख सकते हैं इसकी पत्तियां ऐसे ही होती है इसको उमने वाश करके ले लिया है तो बता देते हैं इसमें बाके इंग्रिडिंस हम क्या यूज़ करने वाले हैं, तो जैसे कि ये ड्रम स्टिक है, जो सहजन के पत्ते, उसके साथ में हमने ले लिया है शिंगदाना, जो थोड़ा सा भूना हुआ है, हमने उसको हलका सा भून लिया है, साथ में हम डाल रहे हैं 5-6 मिर्च उसमें हम add करने वाले 7-8 कली लसुन जिसको हमने काट लिया है हमने 2 बड़े प्याज ले लिये हैं बड़े साइस के प्याज तड़के में हम यूज करने वाले हैं जीरा नमक डालेंगे स्वादनुसार हल्दी और मिर्च पाउडर राई लेंगे हम तड़के में और हमने हिंग लिया है तो आपको आगे बता देते हैं इसके जो प्रोसीजर है काफे easy और simple है ये 10 मिनट में बनने वाली सबजी है तो अब ये जो मौमफली का दाना जिसको हमने भून लिया है उसको हम mixi में grind कर लेते हैं ये coarse grind करना है बहुत जादा बारिक नी करना है थोड़ा सा हलका सा पीसना है हरा मिर्च है उसको भी हम इसमें साथ में पीस लेंगे नहीं तो ये होगा कि हरे पत्ते में हरी मिर्च एक साथ अगर मूम में आएगा तो बहुत ती खास लगेगा इसलिए हम मिर्च और मूम फली के दाने को एक साथ में हम पीस लेंगे तो देखिए इस तरह से हम इसको मिक्सी में लेके ग्राइंड कर लेंगे तो ये देखिए हमने मिर्च और मूम फली के दाने को अच्छी तरह से हमने पीस लिया यह तो हलका सा बारी खेपीशा है, बहुत पतला पेस्ट नहीं करना है, हमारा जो बगोना है गरम हो गया, इसमें हम एड़ करने जा रहे हैं, तीन टेबल स्पून ओफ ओईल, जिसे तेल गरम हो जाएगा, हम इसमें प्राई अब इसमें हम एक टेबल स्पून जो है यह राई डाल देते हैं, अगर आपके पास बारी क्राई हो तो बैस्ट है, छोटी वाली राई, एक टेबल स्पून हम जीरा डाल रहे हैं, यह आधा टीस्पून जो है हम नहीं एड़ कर दिया है, अब हम इसमें लसुन जो है वो एड़ कर देते हैं, तो जैसे हम लसुन थोड़ा सा बूने तक अच्छे से भून लेंगे, हलका सा लाल हो जाए, पत्तक में भूनेंगे, देखे हमारा प्याज भून गया है, अब इसमें हम एड़ करेंगे यह जो हल्दी और मिर्ची का पाउडर है, इसे अच्छे से मिला लेंगे, हम स्वादन उसा थोड़ा नमक एड़ करे इस तरह से हम इसको अच्छे से मिला लेंगे, और इसको धीमियाज में पकड़ी रख देंगे, यह जो पत्ते हैं कितने अच्छे से गल गया है, इसे हम धकर और 5-7 मिलग पका लेंगे, उसके बाद हमने जो शिंग दाना और मिर्चे का ग्राइंड कर लिया था, उसे हम अब इसको अच्छे से चलाके हम 2-3 मिनट और धीमियाज में पकने देंगे, इसको धग देंगे, तो देखे हमने इसे बहुत अच्छे से मिला लिया है, और इसे हम सिर्फ 2-3 मिनट के लिए धग के पकाएंगे, ताकि इसका जो पत्ते हैं वो बहुत सॉफ्ट हो जाएं, और मुमफली के दाने इसमें अच्छी तरह से गूल मिल जाएं, तो यह देखे हमने इसे 3-4 मिनट के लिए हमने पका लिया था, धकत, दीमियाज पे, तो हमारा सबजी रेडी है, अब इसा हम सर्फ करके आपको बदाते हैं, तो फाइनली हमने सर्फ किया है सहजन के पत्ते की सबजी को रोटी के साथ में, तो आप भी अपने घर पे जरूर ट्राइ कीजिए, और हमें कमेंड में पताईए, आपको कैसा लगा यह सहजन के पत्ते की सबजी, यह काफी अच्छा है हड़ियों के लिए, स्किन के लिए, तो डेफिनिटली इसमें बहुत सारे विटमिन आपको इसकी सबजी बनानी चाहिए और खानी चाहिए, अच्छली यह हमारे एक दर्शक के रिक्वेस्ट पे हमने यह बनाया है, थैंक यू अदित्य आपने यह हमें याद दिलाया और हमने यह सबजी को आपके सामने प्रस्तुत किया, तो आप भी बनाईए और हमें बता सब्सक्राइब नहीं किया, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, थैंक यू फॉर वाचिंग आवर यूट्यूब चैनल वोमिन्स कीचन